Hey guys, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के इस यूट्यूब चैनल पे। होप कि आप सेफ एंड सुरक्षित होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं मैं एक पीएचडी एडमिशन के बारे में from AcSIR Academy of Scientific and Innovative Research. तो AcSIR साल में दो बार पीएचडी एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज करता है, जिसमें ये अपने साथ साथ 82 रिसर्च इंस्टीट्यूट्स जो इसके साथ एफिलिएटेड है उसमें पीएचडी के लिए एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज करता है। मतलब कि सिर्फ इस एक पोर्टल से आप पीएचडी में के लिए अप्लाई कर सकते हैं उन 82 इंस्टीट्यूट्स में। तो चलिए बात करते हैं और डिटेल के बारे में। तो जैसा कि देख सकते हैं आप पीएचडी एडमिशन AcSIR में जनवरी सेशन है, किसके लिए जनवरी सेशन 2025 के लिए रिलीज हो सक, हो चुका है। ये बेसिकली जनवरी और दूसरा जुलाई, इन दो सेशंस के लिए पीएचडी एडमिशन ओपन करते हैं। चलिए बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। तो थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं AcSIR के बारे में कि आखिर ये है क्या। ये एक इंस्टीट्यूट है, बेसिकली 2010 में स्टेब्लिश किया गया था और ये कि हब एंड स्पोक मॉडल पे काम करता है। हब एंड स्पोक मॉडल क्या मतलब होता है कि इनका एक हब है गाजियाबाद में और इसके साथ साथ पूरे इंडिया में इससे 82 रिसर्च इंस्टीट्यूट्स एफिलिएटेड हैं, जिसमें कि आपके कुछ CSIR के इंस्टीट्यूट्स, icmr के इंस्टीट्यूट्स, काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट इसके साथ एफिलिएटेड और इन सब सभी के लिए एक ही कॉमन पोर्टल पीएचडी एडमिशन का रिलीज किया जाता है AcSIR के थ्रू। यहाँ पे देख सकते हैं 82 एफिलिएटेड रिसर्च इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड है। अब देख लेते हैं कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं। तो इस मैप में आप देख सकते हैं कौन कौन से इंस्टीट्यूट इस AcSIR से एफिलिएटेड हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एनिमल, I I C T. तो इन सब सारे इंस्टीट्यूट्स में अगर आपको पीएचडी में अप्लाई करना है तो आप यहाँ इस पोर्टल के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें एक चीज मैं बताना आपको भूल गया कि आखिर एलिजिबिलिटी क्या है। तो एक समरी में एलिजिबिलिटी बता देता हूँ, इसके बारे में आगे डिटेल्स में बताऊंगा आपको। तो एलिजिबिलिटी में सबसे पहले आपके पास होना चाहिए मास्टर्स, एमएससी या एमटेक। अब इसमें दो टाइप के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, जिसके पास फेलोशिप है और जिसके पास फेलोशिप नहीं है। फेलोशिप वाले सारे एसी जो भी सारे इंस्टीट्यूट्स में अप्लाई कर सकते हैं, 82 के 82 इंस्टीट्यूट्स में अप्लाई कर सकते हैं। और कुछ कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं, आगे डिटेल में लिस्ट दी गई है उन इंस्टीट्यूट्स की जो कि आपको इंस्टीट्यूट फेलोशिप प्रोवाइड करते हैं, उसमें किसी फेलोशिप की जरूरत नहीं है। तो आप जिनके पास फेलोशिप नहीं है वो इन इंस्टीट्यूट से अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं डेट्स के बारे में। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म डेट है सभी के लिए, चाहे आप पीएचडी इन इंजीनियरिंग अप्लाई करें, पीएचडी इन साइंस के लिए अप्लाई करें, या फिर जो बीटेक या बीई के स्टूडेंट्स आप एमटेक या पीएचडी दोनों कंबाइन करना चाहते हैं उनके लिए बात करें, या फिर पीएचडी इन मेडिकल रिसर्च की बात करें, तो एप्लीकेशन फॉर्म सेवन ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट होगा सिक्सटीन सितंबर। कब? एप्लीकेशन फॉर्म सेवन ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट है फिल करने की सिक्सटीन नवंबर। तब तक आई थिंक CSIR का रिजल्ट भी आ जाएगा।
अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के डिटेल के बारे में। तो जैसा कि मैंने बताया, मास्टर डिग्री होना चाहिए विद मिनिमम 55% किसके लिए, जनरल और जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए। और जो भी कैटेगरी, रिजर्व कैटेगरी स्टूडेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल ओबीसी, एससी, एसटी, ये इनके लिए 5% का रिलैक्सेशन है, 50% पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मास्टर डिग्री होनी चाहिए, साथ ही साथ 55% होना चाहिए मास्टर्स में जनरल या जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए। और साथ ही साथ जो ओबीसी, एससी, एसटी या फिर पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन है, वो 50% पे अप्लाई कर सकते हैं। अब मोड ऑफ एंट्री, तो जैसे पहला मोड ऑफ एंट्री बताया नेशनल लेवल फेलोशिप, अगर आपके पास C S I R, I C M R, U G C, D B T, D S T, इन सब की फेलोशिप है तो आप इसके लिए फर्स्ट मोड ऑफ एंट्री से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप सारे इंस्टीट्यूट्स के लिए एलिजिबल हैं, जो, जो, जो कि पूरे 82 इंस्टीट्यूट हैं सब में एलिजिबल हैं। अब बात आती है कि जो इंस्टीट्यूट फेलोशिप, जिनके पास खुद की फेलोशिप नहीं है वो इन सारे इंस्टीट्यूट में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे लिंक दिया गया है, इनकी वेबसाइट पे भी लिंक सक-, देख सकते हैं। तो आप ये 5 इंस्टीट्यूट्स में अप्लाई कर सकते हैं। और जो इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको इनके वेबसाइट पर जाके देखनी पड़ेगी। इसमें एक मैं एक मोटा मोटी आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दूं। इसमें बेसिकली कई लोग अगर आप GATE भी क्वालिफाइड हैं तो आप इंस्टीट्यूट फेलोशिप के लिए एलिजिबल हैं और कई सारे कोई एग्जाम भी नहीं लेते, आप डायरेक्टली इंस्टीट्यूट फेलोशिप के लिए एलिजिबल हैं। आप यहाँ की इनकी वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस। तो जो अनरिजर्व और ओबीसी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए फीस है 1000 और जो भी एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और वुमेन कैंडिडेट्स हैं उनके लिए फीस है 500। कैसे अप्लाई करना है तो इस लिंक के थ्रू आपको अप्लाई करना है। ये लिंक डिस्क्रिप्शन आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, इस लिंक के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बार फिर से मैं आपको समरी बता दूं, AcSIR में 82 जो एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट्स हैं इनके अंडर पीएचडी एडमिशन ओपन हो चुका है। इसमें दो टाइप के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। पहला जो फेलोशिप्स के हैं, मास्टर्स विथ फेलोशिप, ये सारे इंस्टीट्यूट में अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरे स्टूडेंट्स जिनके पास खुद की फेलोशिप नहीं है वो जो लिस्ट में 5 इंस्टीट्यूट्स हैं उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो फेलोशिप और नॉन फेलोशिप दोनों स्टूडेंट्स के लिए एलिजिबल हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आपको मैंने समरी बता दूं, ये आपकी मोड ऑफ एंट्री थी। Last Date देख लीजिएगा, सेवन ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो चुका है फॉर्म और सिक्सटीन नवंबर तक फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन फॉर्म था। इसके बाद भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, हम उसको जरूर रिजॉल्व कर देंगे। और साथ ही साथ एक और इन्फॉर्मेशन दे दूं, Vedemy पे CSIR और GATE के डीबीटी बैचेस, GATE के बैचेस शुरू हो चुके हैं, CSIR और GATE के बैचेस शुरू हो चुके हैं। आप Vedemy ऐप या Vedemy की वेबसाइट पे जाके वहां से, अ, सब्सक्राइब कर सकते हैं और अच्छे ऑफर्स भी चल रहे हैं। So thank you, bye bye, take care and जय हिंद।